हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि जो Basic math ka question होता है इसे हल कैसे किया जाता है। तो देख सकते हैं पर पहला प्रश्न है, एक हज़ार ईंट का दाम सात हज़ार रुपये है तो दो सौ तीस ईंट का दाम कितना होगा। देखिए इस प्रश्न को हल करना बिल्कुल आसान है। सबसे पहले लिखेंगे एक हज़ार ईंट बराबर, यहाँ पर देखिए दिया हुआ है सात हज़ार रुपये, तो इसको हम लोग सबसे पहले लिखेंगे। यहाँ पर देखिए दो सौ तीस ईंट का दाम को निकालना है, तो सबसे पहले हम लोग एक ईंट के दाम को निकालेंगे। देखिए एक ईंट के दाम को निकालने के लिए आपको सात हज़ार में एक हज़ार से भाग को लगाना है, यानी सात हज़ार को लिखेंगे ऊपर और एक हज़ार को लिखेंगे इसके नीचे। देखिए तीन जीरो से यह तीन जीरो कट जाएगा, एक से सात में भाग लगाएं तो यह लग जाएगा सात बार में, यानी एक ईंट का कितना निकल करके आ गया, वह आ गया सात रुपये। अब देखिए यहाँ पर दो सौ तीस ईंट का दाम को निकालने के लिए यहाँ पर लिखेंगे दो सौ तीस ईंट। अब देखिए इसका दाम को निकालने के लिए जो एक ईंट का दाम आएगा इससे आपको दो सौ तीस में गुना को करना है। देखिए जीरो से गुना सात में करे यह हो जाएगा जीरो, तीन से गुना सात में करे तो यह हो जाएगा इक्कीस का एक और हासिल हो जाएगा दो, दो से गुना सात में करे यह हो जाएगा चौदह, दो था हासिल तो यह हो जाएगा सोलह, यानी दो सौ तीस ईंट का दाम कितना हो जाएगा, वह हो जाएगा सोलह सौ दस रुपये। तो आप लोग इसे अच्छे तरह से समझ गए होंगे। तो चलिए अब हम लोग दूसरा प्रश्न को हल करते हैं। देखिए यहाँ पर दूसरा प्रश्न है, डेढ़ सौ ईंट का दाम तेरह सौ पचास रुपये है तो दो हज़ार ईंट का दाम कितना होगा। देखिए सबसे पहले दिया हुआ है डेढ़ सौ ईंट का दाम कितना दिया हुआ है, वह देखिए यहाँ पर है तेरह सौ पचास रुपये। तो सबसे पहले इसको हम लोग लिखेंगे। अब देखिए आपको सबसे पहले एक ईंट के दाम को निकालना है। जैसे ही एक ईंट का दाम निकल जाएगा आपको फिर उससे दो हज़ार ईंट का दाम को निकालना होगा। तो देखिए एक ईंट का दाम को निकालने के लिए आपको तेरह सौ पचास में डेढ़ सौ से भाग को लगाना है। तो तेरह सौ पचास को लिखेंगे यहाँ पर और डेढ़ सौ को लिखेंगे इसके नीचे। देखिए एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, पंद्रह से एक सौ पैंतीस को काटें यह कट जाएगा नौ बार में, यानी एक ईंट का दाम कितना आ गया, वह आ गया नौ रुपये। अब देखिए यहाँ पर प्रश्न में दो हज़ार ईंट का दाम को निकालना था, तो देखिए अब आपको यहाँ पर लिखना है दो हज़ार ईंट बराबर, देखिए यहाँ पर जो एक ईंट का दाम आएगा इसमें आपको दो हज़ार से गुना को करना है। देखिए नौ से गुना दो में करें तो यह हो जाएगा अठारह, इसके अंत में देखिए तीन जीरो है तो यहाँ पर तीन जीरो लग जाएगा, यानी दो हज़ार ईंट का दाम कितना हो जाएगा? वह हो जाएगा अठारह हज़ार रुपये। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि जो मैथ का बेसिक लेवल का प्रश्न होता है, इसे हल कैसे किया जाता है।